नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं media today TV. रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच हो रहे टकराव के समाधान के लिए दोनों देशों के नेताओं के साथ वार्ता की। ये दोनों देश सोवियत संघ के पड़ोसी हैं और इन दोनों के बीच लंबे समय से नागोर्नो काराबाख क्षेत्र को लेकर विवाद है। पुतिन ने शांति वार्ता की मेजबानी ऐसे समय पर की है जब खुद रूस आठ महीने से यूक्रेन के साथ युद्ध में है। रूस यूक्रेन के बुनियादी ढांचे को निशाना बना रहा है। रूस ने यूक्रेन की राजधानी कीव और दूसरे सबसे बड़े शहर खार्किव समेत कई शहरों पर चालीस मिसाइलें दागी और आधारभूत ढांचे को तबाह कर दिया। रूस के इस हमले के बाद यूक्रेन के कई इलाके अंधेरे में डूब गए और पीने के पानी की सप्लाई भी बंद हो गई। रूस ने यूक्रेन की खार्किव, जेपोरिजिया और चेरकासी इलाकों में कई मिसाइलों से हमले किए हैं। रूसी मिसाइल के हमले से खार्किव में जमीन के अंदर लगे सिस्टम ने काम करना बंद कर दिया है। वहीं दो अन्य शहरों में बिजली गुल हो गई, जिससे अंधेरा छा गया। यूक्रेनी मीडिया का दावा है कि रूस नागरिकों से जुड़े आधारभूत ढांचे को निशाना बना रहा है ताकि यूक्रेन के लोगों की जंग लड़ने की इच्छा शक्ति को तोड़ा जा सके। रूस की तरफ से ये हमले यूक्रेन द्वारा रूस नौसैनिक अड्डे पर ड्रोन हमले के जवाब में किए गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुताबिक नागरिक ठिकानों पर इस तरह के हमले करना युद्ध अपराध माना जाता है। लेकिन रूसी सेना ने यह हमला ऐसे समय पर किया है जब यूक्रेन की सेना ने रूसी काले सागर में स्थित नौसैनिक बेड़े के मुख्यालय पर समुद्री ड्रोन से जोरदार हमला किया है। इस हमले के बाद से ही रूस ने यूक्रेन के साथ हुए उस समझौते को भी तोड़ दिया जिसे Turkey और संयुक्त राष्ट्र ने मिलकर करवाया था। इस समझौते के मुताबिक रूस ने यूक्रेन में फंसा अनाज बाहर निकालने में सहयोग की बात कही थी। रूस ने कहा है कि वो ऐसे मालवाहक जहाजों को सुरक्षा की गारंटी अब नहीं देगा। इस बीच यूक्रेन के विदेश मंत्री ने कहा है कि रूस की मिसाइलों की बारिश ने देश के महत्वपूर्ण ठिकानों को निशाना बनाया है। उन्होंने कहा है कि जंग के मैदान में लड़ने की बजाय रूस आम नागरिकों से लड़ रहा है। रूस और यूक्रेन दोनों ही जंग में हार नहीं मान रहे हैं, दोनों ही तरफ से लगातार हमले जारी हैं। ऐसे में रूसी राष्ट्रपति पुतिन ने आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच शांति कायम करने के लिए आर्मेनियाई राष्ट्रपति निकोल पाशियान के साथ बात की। काला सागर तट पर सूची शहर में हुई इस बैठक को लेकर पुतिन ने कहा है कि इस बैठक का मकसद आर्मेनिया की आर्थिक और सामाजिक विकास में मदद करना है। इससे पहले रूसी राष्ट्रपति ने अजरबैजान के राष्ट्रपति इल्हाम अलीयेव से भी अलग से बैठक की थी। पुतिन ने कहा है कि हम आर्मेनिया, अजरबैजान सीमा और काराबाख के आसपास जो कुछ भी हो रहा है उसके प्रति अपने सहयोगियों के नजरियों को देख रहे हैं। ये संघर्ष एक दशक से जारी है, इसलिए अब इसे समाप्त करने की जरूरत है। अगर आपको न्यूज अच्छी लगे तो न्यूज को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे media today TV चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब मैं आपको अगली खबर के साथ मिलूंगी। शुक्रिया।